सबसे पहले आप लोग कुछ ये फ़ोटोज़ देखिए जो कि डॉग की स्किन से रिलेटेड है। तो अभी जो आपने इमेजेस देखी, आपके डॉग को भी अगर कुछ ऐसी प्रॉब्लम आ रही है तभी आप इस वीडियो को आगे कंटिन्यू देखिए। और अगर आपके डॉग को ऐसी कुछ प्रॉब्लम नहीं आ रही फिर भी देख सकते हैं, थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन ज़रूरी है। लेकिन जिन लोगों के डॉग्स को ये प्रॉब्लम आ रही है, ये वीडियो स्पेसिफिकली उन लोगों के लिए ही है। सो, डॉग के स्किन में रैशेज़ आ जाना, रेडनेस आ जाना या फिर बाल झड़ना, ये ठंड के टाइम जब स्टार्ट होने वाला है, अभी नवंबर आ चुका है, तो इस टाइम से आप कह सकते हैं स्टार्ट हो जाते हैं। मेरे घर में भी जो डॉग्स है पहले आ, कुछ दो तीन साल थे तब उनके भी ऐसा होता था, लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो कि मैंने आ, इन दो तीन सालों में, और हमारे पास एक और डॉग था जो कि सेवेंटीन ईयर्स ओल्ड था, तो उन सालों में मैंने कुछ चीज़ें जो है एक्सपीरियंस की है जो कि चीज़ें आपके साथ भी शेयर करना चाहता हूँ ताकि आप ही वो चीज़ें यूज़ कर सके। और अगर आपके डॉग को ऐसी रैशेज़, रेडनेस या फिर बाल झड़ना या फिर बाल जगह जगह से उड़ जाना, ऐसी प्रॉब्लम्स आ रही है तो होपफुली उसका सोल्यूशन आपको मिल सकेगा। तो सीधी सी बात है, मैं इस वीडियो में आपको कुछ ऐसी चीज़ें बताने वाला हूँ जो कि आप अपने डॉग के लिए यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि उसको ऐसे ही छोड़ देने से तो वो ठीक नहीं हो जाएगा। कुछ चीज़ें जो हैं हमें इम्प्लीमेंट करनी पड़ेगी उसकी बॉडी के ऊपर, और कुछ चीज़ें घर में भी अवेलेबल हो जाती है, कुछ चीज़ें घर में जो चीज़ें अवेलेबल है उससे भी ज़्यादा अच्छी होती है, लेकिन उसके लिए थोड़ा सा पे करना पड़ता है, कुछ चीज़ें लानी पड़ती है। तो सबसे पहले तो मैं बताऊं कि डॉग के कोट के लिए जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है जो कि घर में ईजीली अवेलेबल होती है वो है कोकोनट ऑयल। कोकोनट ऑयल एक ऐसी चीज़ है जो कि हम खाने में भी यूज़ करते हैं, काफ़ी कभार सर पे लगाते हैं, स्किन में लगाते हैं, हाथ पैर में लगाते हैं। और कोकोनट ऑयल जो है हम डॉग की स्किन पे भी लगा सकते हैं। प्योर कोकोनट ऑयल जो होता है उसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होते, उसको ज़्यादा या फिर कम लगाने से भी कोई ऐसा नहीं होता कि प्रॉब्लम ज़्यादा बढ़ जाएगी। और कोकोनट ऑयल जो है एडिबल भी होते हैं, यानी कि अगर आपने उसको डॉग के कोट के ऊपर अप्लाई किया तो अगर वो उसे लिक भी कर लेता है उस कोकोनट ऑयल को, तो भी उसको कोई हार्मफुल इफ़ेक्ट्स नहीं होने वाले, साइड इफ़ेक्ट्स जो कि नॉर्मली हम कोई चीज़ें यूज़ करते हैं जिसमें केमिकल वगैरह होते हैं तो उससे हो सकते हैं, लेकिन कोकोनट ऑयल से नहीं हो सकता। तो नंबर वन चीज़ है कोकोनट ऑयल। कोकोनट ऑयल में आप क्या कर सकते हैं कि थोड़ा सा जो है पुदीना या मिंट जिसे कहते हैं, तो मिंट लेके आप उसको थोड़ा मैश करके कोकोनट ऑयल में डाल के गर्म कर लीजिए थोड़ा सा, और गर्म करके अपनी डॉग की बॉडी पे जहाँ पे उसको रैशेज़ हो रहे हैं या फिर जहाँ पे उसके बाल झड़ रहे हैं, आप वहाँ पे लगा सकते हैं। और एकदम से ही ये स्टार्ट नहीं हो जाता रिकवर होना, थोड़ा टाइम लगता है, आपको थोड़ा टाइम देना पड़ेगा। अराउंड एक हफ्ते के आसपास आप दीजिए टाइम उसको, और इसे रोज़ रोज़ नहीं लगाना है, आप उसको एक एक दिन छोड़ के पहले लगाइए जब तक प्रॉब्लम थोड़ी बहुत रिकवर नहीं हो जाती, डॉग की जो स्किन प्रॉब्लम है।
और जब वो धीरे धीरे रिकवर होने लग जाए तो आप डेज़ का गैप जो है वो बढ़ा दीजिए। पहले अल्टरनेटिव डे था, फिर उसके बाद दो दिन कर दीजिए, तीन दिन कर दीजिए, ऐसे करते करते लगाते रहिए और होपफुली वो जो है उसका स्किन में जो प्रॉब्लम है वो अच्छी तरीके से रिकवर हो जाएगा। अब ये तो बात हो गई कोकोनट ऑयल के बारे में जो ऑलमोस्ट सभी घर में मिल जाता है और हम इजीली यूज़ कर सकते हैं। but इसके अलावा भी काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जो कि मैं खुद अपने पर्सनली डॉग्स के लिए भी यूज़ करता हूँ, जो कि कोकोनट ऑयल से भी ज़्यादा effective है और उसको डेली बेसिस पे दिया जाए तो और भी ज़्यादा अच्छे फ़ायदे दे सकता है कोकोनट ऑयल से ज़्यादा। तो बेसिकली यहाँ पे बात कर रहा हूँ मैं suppliments की। suppliments स्किन और कोट के लिए काफ़ी तरह के मिलते हैं, लेकिन मैं जो पर्सनली यूज़ करता हूँ वो है ड्रूल्स का स्किन और Coat Supplement. और मैं पर्सनली बताऊँ तो इसके साथ मेरा एक्सपीरियंस काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। ड्रूल्स के जितने भी suppliments हैं, चाहे वो सामन ऑयल हो गया, चाहे वो इम्यूनिटी हो गया, विटामिन्स हो गया, इनके आप अगर इनको यूज़ करते हैं तो काफ़ी सारे आपको फ़ायदे देखने को मिलेंगे। I am sure आप एक महीना यूज़ करके देखिए, अगर आपको कोई नहीं मिलता कि आ, कोई रिकवरी हुई है आपके डॉग की बॉडी में, तो आप मुझे instagram पे कमेंट करके या फिर मैसेज करके ज़रूर बता सकते हैं। मैं ट्राई करूँगा कि कुछ अच्छी तरीके से समझा सकूँ आपको कि क्या यूज़ करना चाहिए। और ये स्किन और Coat Supplement जो है ये मैं ऑलमोस्ट जो है पाँच महीने से यूज़ कर रहा हूँ। मेरे पास काफ़ी सारे चार पांच डब्बे भरे पड़े हैं जो कि मैं डॉग्स को खिलाता रहता हूँ, डेली वेट के हिसाब से देना पड़ता है। तो स्किन और कोट अगर आप लेना चाहते हैं सप्लीमेंट तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप वहाँ पे जाके उसके फ़ायदे चेक कर सकते हैं और क्या-क्या रिजल्ट्स है देख सकते हैं और वहाँ से ख़रीद भी सकते हैं अगर आप अपने डॉग के लिए लेना चाहते हैं तो। और अगर आपके डॉग को रेडनेस या फिर रैशेस जैसी प्रॉब्लम नहीं भी आ रही, फिर भी ये काफ़ी effective है। ये आपके डॉग के कोट को शाइन करने में काफ़ी ज़्यादा मदद करता है, काफ़ी सॉफ्ट बनाता है। मैंने पर्सनली ट्राई किया हुआ है तभी आपको बता रहा हूँ, तो एक बार ट्राई करके देखिए, होपफुली आपको काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप जाके देखिए एक बार और रिव्यूज़ पढ़िए। आप रिव्यूज़ पढ़ के खुद ही समझ जाएंगे कि ये सप्लीमेंट जो है कितना effective है। सो umeed karte hain आपकी डॉग की हेल्थ अच्छी रहे और आप भी अच्छे रहे। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।